दोस्तों कैसे हैं आप सब और आज हम बात करने वाले हैं वेन्यू के टोब मॉडल एसक्स ऑप्शनल डीजल की और हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को फटाफट और आपको देते हैं जानकारी फटाफट इस गाड़ी के बारे में फस्ट तो फॉल आपको की दिखाते हूं इसकी यह कुछ ऐसी इसकी दिखने वाली की है केले सेंट्री है इसकी और यह है कुछ इसकी फ्रेंट लुक में आप देखते हैं इसकी फ्रेंट ग्रिल फ्रेंट ग्रिल कुछ ऐसी दिए है क्रॉम गार्णिश वाली और इसके टॉप मॉडल में लगबक हैटलम तो प्राने में एक विउव दिखा देता हूं कुछ ऐसा दिखने वाला है फ्रेंट ग्रिल और हैडलेंज में इसमें टॉप मोटल में एक डिया रल लाएगा और अब देखते हैं इसकी साइडलोप साइडलोप कुछ दिखने में ऐसी हैं देख सकते हैं दोर्स पर क्रोम हैंडल्स पर दिए हुए और एक मैंने इसमें चीन नोटिस करी साइड मीटर्स पर इंडिकेटर बहुत ही छोटा है बट हाँ ठीक लग रहा है क्योंकि नीचे के दो नो मोडल में इंडिकेटर फेंडर्स में आ रहा है और इसका हम टायर चेक करते हैं टायर साइज है 215,60,16 और कुछ ऐसा है लोई दिखने में आप देख सकते हैं यह संरूफ अला मोडल है अभी अब मैं आपको अंदर बैढने के बाद इसके संरूफ की भी फंक्शनिंग पर दिखाऊंगा यह कुछ है इसका इस साइड से लुक देख सकते हैं आप इस मोडल में आपको यह एसी कुछ रूफुल्स मिल जाएंगी बोटी मजबूत रूफुल्स है और कुछ ऐसा मिल जाएगा शाक फिन तीद्टी न और कीणियर सेंट्री है दोस्तों कीले सेंट्री के साथ यह आपको मोडल मिलेगा ऐसेक्स ओप्षिनल अलोई भी इसके आप देख सकते हैं बहुत अच्छे लग रहे हैं इसमें डाइमंड कट अलोई हैं और सोला इंचीज में दीखिए आप चलते हैं इसके पीछे पीछे से लुक कुछ ऐसा है बहुत पीछे से इसमें लुक में मेजर चींज है आपको पीछे मिल जाएगा एक बैक वाइपर और एसेक्स मोडल है तो एसेक्स की बेजिंग और कुछ ऐसी दिखने वाली आपको लाइट्स जहां तक मैं नोट कर पा रहा हूँ यह लाइट पार्षक जाताया संब्सक्राइक के बहुत जबाम है अन्डरा के अंदर और है अपको फटा-फट दिखा आईटा हूँ गाड़ी है अंदर क्या कुछ दिया है होंडाई ने सो पहली attraction जो इस गाड़ी की है वो है इसकी seats so seats है electrically adjustable but height adjust इसकी still manually होगी six way adjustable seat है आगे पीछे करनी है बहुत ही अच्छा मुझे लगा luxury carola features है seat अगर आप देख लिए electrically adjust हो रही है आगे पीछे भी एलेक्ट्रिकली हो रही है बट स्टिल हाइट एड़ेस्ट करनेगा इन्होंने ऑप्षन मैनुवल दिया है जो कि थोड़ी कोस्ट कटिंग कर रही है वेन्यू में होंडाई ने बात करें इसके डोर की यहां पर कुछ सिल्वर फिनिच के साथ इसका बहुत ही स्टाइलिश टोर ओपनिंग हैंडल दिया हुए यहां पर त्विटर की प्लेस्मेंट मिलने वाली है यहां स्पीकर की प्लेस्मेंट और इसकी बात करें तो आपको यहां तोड़ा सोफट टच मिल जाएगा गाड़ी में यहां पर स्टिल हाड प्लासिक दिया हुए बट यह देखने में अच्छा लग रहा है बीच कलर है और यह कुछ आपको यहां पर कंट्रोल में यह आपको मिल जाएंगे मिरर साइड मिरर क्लोज करने के लिए अड़ेस्टेबल मिरर ऐसे कुछ हो इंटीर के बारे में और ऐसा कुछ आपको दिखने में ओटो क्लाइमेट इसी यहां पर आपको ओप्षिन दिया हुआ है ट्रेक्शन कंट्रोल का स्टार्टोप बटन गाड़ी को एक बड़ी स्टार्ट कर लिते हैं और देखने हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कैसा दिख आपको स्टेरिंग दिखने वाला है जिसमें आपको म्यूजिक कंट्रोल दिया हुए है और यहां पर आपको इस वेटर करने की ऑप्ष्ण्स दिया हुए हैं आपको यह देखने को मिलेगा ऐसा स्टाइलिस म्यूजिक सिस्टम जोकी दिखने में बहुत ही अच्छा लग र के साथ मिल जाएगा एंड इसमें ब्लू लिंग यह टॉप मॉडल है तो इसमें ब्लू लिंग का भी ऑप्शन आपको मिलने वाला है एंड कुछ ऐसे यहां पर आपको बहुत ही स्टाइलिश मीडिया कंट्रोल्स दी हूं है जो कि आप जिसको सिंगली क्लिक करके आप इसमें कुछ भी नैविगेट अपने हिसाब से कर सकते हैं एक मिन में थोड़े एसी को कम कर देता हूं यह तो आपको मेरे आवास सई से नहीं सुनने वाली एक बात जो होंडाई की मेरे को बहुत अच्छी लगती है इंजन अभी स्टार्ट है बट आपको इतना साउंड नहीं को पसंजर साइड की लुक यहां पर भी आपको सोफ्ट टच मिल जाएगा दोस्तों टॉप मॉडल में आपको यहां पर वाइलेस चार्जिंग का ओप्शन मिल जाएगा एंड होंडाई ने बहुत ही अच्छा फीचर यहां पर टाइप सी केबल का भी दिदी है अब आप ट इसेंट स्पेस मिल जाएगा जिसमें आप अपना समान रख सकते हैं यहां पर आपको वैनिटी मिरर मिलने वाला है बट कोई लाइट नी है तो यहां पर आपको फोन पर बात करने के लिए जो भी माइक रहता है वो मिलने वाला है और ऊपर कुछ ऐसे लाइटिंग की रिज अब इसकी बात करते हैं संरूफ की जो कि इसकी मेन अट्रेक्शन है संरूफ इसका डिसेंट लग रहा है आपको मैं इसको संरूफ खोल के दिखा देता हूँ संरूफ भी इसमें अप्शन आपको मिल जाएगा पैननोमिक नहीं है बट स्टिल यह भी बहुत सफिशेंट है आपको बहुत एरी फिल देने वाला है और आपको बहुत मजाने वाला है लोंग ड्राइए और पाड़ो में जाने में तो यह कुछ था इसका फंट का लुक ए देखते हैं पीछे क्या कुछ दिया है होंडा ही इसमें दोस्तों आप पहुंच गे हम गाड़ी की बैक साइड में बैक साइड के कि लूब कुछ दिखने में ऐसी है और बात करते हैं टोर की एंड डॉर में दिया हुआ है सिम सोफ टच आई यहाँ पे हाट प्लास्टिक है यहां पर speaker की placement मिल जाएगे आपको कुछ दिखने में seat ऐसी है यहां पर कुछ आपको मिल जाएगा ऐसा armrest यह अगली seat मेरे साफ से adjust है तो मेरे को decent मेरी height है 6-2, 6 foot 2 inch और मेरे को काफी comfortable लग रही है बैठने में आप देख सकते हैं मेरे पास still इतना space है मेरे knees में space में थोड़ा कमी है बट हाँ decent space है आपको long drive पे अगर देखें आपको seat में कुछ ही तोड़ा दबा हुआ है तो आपको बैठने में कोई problem नहीं आने वाली तो आपको decent space मिल जाएगा back seat पे बैठने के लिए भी तो यहां पे कुछ इसके glass holders आम रेस्ट में मिल जाएंगे पीछे थोड़ा plastic का material है आम रेस्ट के पीछे यहां पे आपको AC events मिल जाएंगे और बहुत अच्छी बात यहां पर यह है यहां पे आपको दो टाइप सी charging sockets मिलने वाले हैं कुछ ऐसे चोटे-चोटे से इस इवेंट इसमें आपको मिलने वाले हैं क्यूट से दिखने वाले जो कि आपको ठंडी-ठंडी हावाद देने वाले हैं यहां पे and दूसरी side के door में भी same soft touch and यह silver finish वाले door handles and आपको इसमें मिलने वाला है adjustable headrest back seat पर भी यह कुछ इसका लुक है मैं आपको एक बारी बहाल निकलके back seat का look भी दिखा गयता हूं इसा कुछ है इसका back का and 60-40 adjusting seat है मैंने आपको बताया जैसे की देख लेते हैं यह कैसे hold होगी seat यहां पे इसका option दिया हुआ है इसको ऐसे दबाएंगे और आपके लिए यह पीछे boot space increase हो जाएगा यह भी बहुत अच्छा option दिया है on dry ने अगर आप इसका headrest थोड़ा bend कर दो तो यह seat पूरी नीचे तक adjust हो जाएगी मैं आपको इसका boot दिखा देता हूँ कितना है seat down करने के बाद आपको boot space काफी मिल जाएगा seat down करने के बाद अगर आप long dry पर तीन लोग जा रहे तो आप अपना और भी लगे जिसमें असानी से ले जा सकते हैं कि दो तो आप बात कर लेते हैं इसकी pricing की सारा व्यू मैंने आपको गाड़ी का दिखा दिया है सब कुछ आगे से पीछे से और अंदर से गाड़ी देखने में कैसी है तो यह था कुछ ओवर्विव हमारे SX Optional Model का तो SX Optional Model आपको पढ़ने वला है इसका 12,32,000 एक शोरूम आपको पढ़ने वला है और आपको यह पढ़ने वला है 14,38,000 का हर्याना में तो आपकी स्टेट में टेक्सिस वैरी कर सकते हैं बट एक शोरूम इसका है 12,32,000 आप दूसरे यहां पर वीडियो होल्ड करके दिखा देता हूं तो यह कुछ प्राइजिंग है वैर्यू के मोडल की सो आज हमने शूट किया है इस मोडल का SX Optional जो कि यह 12,32,000 एक शोरूम तो दोस्तों यह थी मेरी एक चोटी सी वीडियो SX Optional डीजल वैरिंट के बारे में वैर्यू के सो यह 2022 का वैरियन था आपको यह कैसा लगा मुझे कमेंट में जुरूर बताएं और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जूरूर रखे जाएं इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी और मैं आपके लिए ऐसे ऐसे अच्छी और